हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में वीपीएन काम नहीं कर रहा है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, सबसे पहले चेक कर लेना है आपका नेटवर्क केबल कनेक्टेड है सही से या नहीं। यदि केबल खराब है तो दूसरा केबल कनेक्ट करके चेक कर लीजिएगा, या नहीं तो आपके केस में वाईफाई यूज कर रहे हैं तो दूसरा ये वाईफाई कनेक्ट करके चेक कर लीजिएगा, या नहीं तो उसी वाईफाई को आप डिस्कनेक्ट करके दोबारा कनेक्ट करके चेक कर लीजिएगा। फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आपके केस में डेस्कटॉप के ऊपर आइकन होगा, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक करके आप यहाँ पे सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक करके कंट्रोल पैनल ओपन कर लीजिएगा। ओपन होने के बाद यदि आपके केस में इस तरह से नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके लाल आइकन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद इस तरह से आपके केस में भी दिखना शुरू हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कनेक्शन, इसके आगे इंटरनेट लिखा होगा तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा I P six internet protocol version six, यहाँ पे टिक मार्क होगा तो आपको क्या करना है, इसको अनटिक कर दीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा। अब आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना है। एक बार जरूर आप सिस्टम को रीस्टार्ट करके चेक कर लीजिएगा। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा, आपका जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। मान लीजिए फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में दिख जाएगा नेटवर्क का इंटरनेट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा एडवांस नेटवर्क सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा नेटवर्क रीसेट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा नेटवर्क रीसेट। इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे रीसेट नाउ लिखा होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं यह नेटवर्क रीसेट हो जाएगा और इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है, इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको इस विंडो को रीस्टार्ट करना जरूरी है, कंपलसरी है। आप इसको यहाँ से रीस्टार्ट कर दीजिएगा। यदि आप रीस्टार्ट नहीं करेंगे तो फाइव मिनट के बाद ऑटोमेटिक ये रीस्टार्ट हो जाएगा। उससे अच्छा है आप पहले ही मैनुअल रीस्टार्ट कर लीजिए।
रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं आपका जो ये वीपीएन का प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.